Welcome back to my YouTube channel World Literature आज जी टॉपिक हम लोग डिसकस करने वाले हैं वो है Midterm Break Poem by Seamus Heaney Seamus Heaney की जो poem है इसको आज हम लोग details से discuss करेंगे इसका title देखेंगे इसकी further summary को discuss करेंगे line by line explanation करेंगे और इसमें major theme क्या discuss किया है Heaney ने उसको भी हम लोग discuss करेंगे lecture अपना हम लोग start करते हैं first of all देखते हैं यह publish का poem होई थी और यह किस book में जो है वो Heaney की publish होई थी Irish poet Seamus Heaney ने इसको 1966 में अपनी book Death of a Naturalist में publish करवाया था Midterm Break अपने writer के अगर हम लोग बात करें तो Heaney की birth हुई थी 13 April 1939 में इनकी death हुई थी 13 August 2013 में Irish poet थे, playwright थे, translator थे इनको Nobel Prize Literature में मिला था 1995 में और इनका जो most famous work है वो है Death of a Naturalist जो के 1966 में आया था इसी book में आज की जो हमारी poem है Midterm इसको भी हम लोग discuss करें दो poem की explanation से पहले हम poem का background देख लेते हैं ताके हमें poem की explanation को समझने में असानी हो कि background story क्या थी 53 में, car accident में और उस time पे उनके brother की age थी 4 years old और हीने की खुद की age थी 14 means के इनके brother की death हुई थी 4 years की age में और जो हीने की खुद की उस time पे age थी वो 14 थी और ये एक boarding school में उस time पर पढ़ते थे और उसकी death पे जहना ये अपने घर पे आते हैं और वो सारा scene जो है वो इन्होंने इस poem में discuss किया है उसके बाद इन्होंने इस चीज को भी discuss किया है कि जो इतना बड़ा इनको गम मिला, इनके family को इतना बड़ा दुख मिला इसको इन्होंने survive कैसे किया और एक तो ये accident हो गया इनकी life में इनकी family के साथ ये tragedy हुई बट उस पे लोगों का क्या response है उन्होंने इस चीज को बहुत जादा इसमें discuss किया है थोड़ा सा background बताऊं तो ये जो poem है उस time पे set हुई है Ireland में 1950s का time period है इस time पे जो social norms थी Ireland में बहुत जादा सक्त थी मतलब कि वहाँ पे लोग अपने emotions को अपने दुख को अपनी tragedies को किस तरह से show करवाएंगे उस चीज के लिए बहुत जादा जो gender roles से वो fix थे जैसे अगर male है तो male जो है वो अपने emotions का इधार नहीं कर सकता किसी की death पे अपने near once के बिचाए death हो रही है तो उस पे भी male को जो है वो strong बहुत ही bold person माना जाता है hard person के वो जो है वो इसमें survive कर लेगा उसे रोने नहीं दिया जाता था इस type के जो strict rules है वो 1950s में हमारा जो title है mid term break इसके अंदर हीने ने actually में वो time बताया जब हम किसी भी school में education ले रहे होते हैं तो वहां पे कुछ short time period के लिए हमें holidays होती है तो जो time period होता है ना उसको mid term break कहा जाता है हमारी exams के बाद जब हमारे final exams होने से पहले जो short time period के लिए हमें holidays मिलती है उनको कहा जाता है क्योंकि हीने खुद एक boarding school में पढ़ते थे और अपने brother की death को attend करने के लिए अपने mid term break में अपने घर आई थे तो इसी चीज़ को उन्होंने अपना title बना अपने lines को जो है वो explain कर लेते हैं first line जो है हमारे पास ये है I sat all morning in the college sick bay counting bells kneeling classes to a close कि मैं सारा दिन हीने जो है वो एक autobiographical उन्होंने poem लिखी है तो वो खुदी सी जो है न वो इसको narrate करें कहते हैं कि मैं सारा दिन जो है न वो college sick bay में बैठा रहा हूँ एक nurses का room था जहां पर मैं बैठा रहा हूँ और मैं बैल्स को गिनता रहा हूँ क्योंकि बैल जो होती है कि हमारे school में एक period होता है एक 14 minutes का वो जब खतम हो जाते है तो second bell होती है means कि second जो period है वो start हो चुका है next teacher ने अब class में आना है और end पर जब बहुत ज़दा bells होती है तो means कि अब जो है न वो छुटी का time हो चुका है तो यहां पर वो बैठे bells को गिन रहे है बैल्स को यहां से हम लोग एक और चीज़ के साथ भी symbolize कर सकते हैं चर्ज में जब bell बच्टी है means कि कि किसी के funeral की बच्टी है bell किसी के death के जो है वो announcement भी की जाती है तो चर्ज में भी bell को use किया जाता है तो इन दोनों चीज़ों को हम यहां पर symbolize कर सकते हैं उसके बाद लाइन में कहते हैं a two's cloak our neighbors drove me home कि मेरे neighbor ने मुझे कॉली से pick किया उसके बाद उसने मेरे घर पे मुझे छोड़ दिया next line में कहते हैं in the porch I met my father crying he had always taken funerals in his stride and big dream events saying it was a hard blow उसके बाद कहते हैं कि जो मैं घर में enter होता हूँ तो मैं अपने father से मिलता हूँ जो कि रो रहे होते हैं क्योंकि मैंने अपने father को हमेशा देखा होता है कि वो जब भी किसी की death होती है बहुत ज़्यदा strong होते हैं बहुत ज़्यदा एक ऐसे strong man की तरह behave करते हैं इसको कुछ फरक नहीं पड़ता बट अब मेरे भाई की death होई है तो वो भी रो रहे है and big dance से मिलता हूँ और वो मुझे कहता है वो मेरे से जो है वो दुख का इधार कहता है कि ये बहुत बड़ा तुम लोगों का जो है ना वो loss हुआ है अभी तक हमने वहाँ तक point को discuss किया है यहां तक हमें नहीं पता है कि इनके भाई की death होई है वो तो हमने background में discuss किया है कि इसके भाई की death होनी है वो हमें end lines के end बे पता चलता है बट ये story को इस तरह से narrate किया गया है कि हमें जो है ना वो हमारे अंदर curiosity जो है वो increase हो further line में कहते है कि जब मैं घर further enter होता हूँ तो होता क्या है कि मैं देखता हूँ baby है वो खेल रहा है हस रहा है और फिर मुझे ना एक old man मिलता है वो मेरे हाथ को हिलाता है और हाथ को हिला के मुझे कहता है कि मेरे साथ ये जो मुझे पेश आई है वो इस पे बहुत ज़्यादा जो है वो अफसुर्दा है उसके बाद यहाँ पे जितने भी लोग खड़े होते हैं मेरे घर पे वो कहते हैं कि मैं इस घर का सबसे बड़ा बेटा हूँ कि मेरी मदर जो है उसने मेरा हाथ जो है वो मजबूती से पकड़ा हुआ है और वो रोर ही है गुसे की हालत में है अब वो क्यों है ये तो मैं अगर फार्डर लाइन्स में ही पता चलेगा उसके बाद कहते हैं अब हमें यहाँ पे पता चलता है कि में इसके देथ हुई है इसी वज़ा से यहाँ पे लोग इकटे है इसके फादर हो रहा है इसकी माने इसका हाथ जो है मजबूती से पकड़ा हुआ है अब दस बच चुके हैं और अंबुलंस आती है और अंबुलंस में एक लाश है कि नर्सिस ने उसको मरहम पटी की हुई है और अब जहेना हम सब लोग खड़े उस आंबुलंस को देख रहे हैं अगली सुबह बहला क्या होता है कि I went up into the room मैं उस कमरे में जाता हूँ जहां पे मेरे भाई की जो है वो लाश को रखा गया है कि मैंने इसको छे हफ़तों बाद देखा है क्योंकि मैं छे हफ़तों से अपने बॉर्डिंग स्कूल में था वहाँ पे अपनी अजुकेशन ले रहा था और छे हफ़तों के बाद आया हूँ तो मेरा भाई जो है उसको जहाना वह बेड़ साइड पे बिलकुल ऐसा लग रहा है जैसे वो सोया हुआ है और वहाँ पे कैंडल्स हैं फ्लार्स हैं क्योंकि वो उसकी डेथ को रिपरेजेंट कर रहे हैं अब यहां से हमें पता चलता है कि इनके ब्रदर के साथ हुआ क्या था एक्चली में इसके ब्रदर को जो कार के बंपर ने जैना वो उड़ा के फैंका था सड़क पे तो उस वज़ा से उसकी डेथ हुई है और उसकी बॉड़ी पे कोई ऐसे बहुत ज़्यादा बड़े जखम भी नहीं है थोड़े बहुत हैं लेकिन उस पे भी मरहम लगाई हुई है और यहां से पता चलता है कि बहुत ज़्यादा जखमी नहीं हुआ था जब उसकी डेथ हुई थी अब यहां पर यह जो लाइन है बहुत इंपॉर्टन्ट है means कि जो बॉक्स है जिसके अंदर उसको बंद किया गया है वो फॉर फूट है means कि क्योंकि उनके ब्रदर की जो एज थी वो भी चार साल थी अब जो साइज है उस बॉक्स का जिसमें उसको बंद किया गया है उस लाश को वो भी फॉर फूट है कैते हैं कि हर फूट है ना वो उनके हर एक साल का है मतलब कि चार साल की उमर में चार साल की उमर में जो चार फूट है ना वो उसको रीपरेजंट करते हैं और यहां पिर जो पॉइम है वो खत्म हो जाता है मिड्andy break का जो major थीम है, वो है the nature of the grave क्योंकि हीनी ने अपने ब्रदर की डेथ को इसमें डिसकस की है उन्होंने अपने ब्रदर की डेथ को जो के एक्सिडेंट से हुई थी उस एक्सिडेंट को इतना डिसकस नहीं किया इन्होंने बहुत जादा जिस सीज़ पर फॉकस दिया है वो इस जीज़ पर दिया है कि जब किसे family के साथ tragedy होती है जब कोई death होती है तो उसके बाद जो आसपास के लोग होते हैं वो किस तरह से behave करते हैं वो किस तरह से आपके साथ आपके घर में शरीक होते हैं किस तरह से आकर आपके लोगों गर में जमा हो जाते हैं उसके बाद जो है वो हर कोई अपना response दे रहोता है जैसे के हीने जब अपने घर में enter होते हैं तो वो जो old man है उनको क्या कहता है कि तुम जो है वो eldest brother हो और साथ ही साथ कि जो तुम लोगों का जो दुख है वो बहुत बड़ा एक big loss है उसके बाद उनकी mother जो है वो कितनी ज़्यादा गुसे में है इस वज़ा से अपने जो बेटे की death की वज़ा से इस चीज़ को उन्हों ने discuss किया है I hope कि आपको यह poem जो है वो समझ आ गई होगी वीडियो को like औ शेयर और channel को ज़रू सब्सक्राइब कर दीजिएगा तेक्स फोर वाटिंग मैंचे.